हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। हो चुकी है प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आज दिन है सोमवार, तारीख है तेईस सितंबर और अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े चार। तो हम और हमारे पतिदेव उठ गए हैं और बाबू को उठा के अंदर बेड पे लिटा दिया है और सार्थक जो है आंगन में लेट गए हैं। आंगन में खटिया पड़ी हुई है, बिटिया के साथ में लेट गया है। और उसके बाद में ये चले गए थे टहलने के लिए और हम अपना काम करने लगे हैं। तो इधर जो है बिस्तर हमने उठा के रख दिया है और एक खटिया अपने अंदर कर देंगे और एक बाहर खड़ी कर देंगे। तो एक हम अंदर इसलिए कर देते हैं दोपहर में आराम करने के लिए। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि बाहर हम दो दिन में जो है बिल्कुल भी नहीं बैठते लेटते हैं, क्योंकि मतलब <laughs> खुला घर है तो इसलिए बाहर तो नहीं लेट पाते हैं, तो अंदर ही जो है अपने दोपहर में लेट जाते हैं, आराम कर लेते हैं। और उसके बाद में हम अपने पूरे घर की करेंगे साफ़ सफाई। पहले तो हम अपना पानी गर्म करके पिएंगे, उसके बाद में पूरे घर में झाड़ू लगाएंगे। तो हम महिलाओं का यही काम होता है। सुबह सुबह सबसे पहले हम अपने पूरे घर की साफ़ सफाई करते हैं। तो गांव की जो यही routine होती है कि सबसे पहले उठकर हम फ्रेश होकर अपने घर की साफ़ सफाई करते हैं। तो और सूर्योदय होने से पहले ही झाड़ू लग जानी चाहिए, तो ये बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि सुबह सूर्योदय से पहले ही झाड़ू लगा लेनी चाहिए, हर गृहिणी को लगा लेनी चाहिए। उससे जो है घर में बरकत बनी रहती है। और जितना हो सके तो उतनी जल्दी सुबह सूर्योदय से पहले ही झाड़ू वगैरह लगा के घर की साफ़ सफाई करके और जो है नहा धोकर पूजा पाठ करके ही खाना बनाना चाहिए। मतलब पहले के जो हमारे बूढ़े बुज़ुर्ग होते थे तो ऐसा नहीं करने देते थे, अब तो सब अपनी अपनी मनमानी से ही काम करते हैं। और अभी जो है हमारे घर में अभी भी सभी लोग नहा धोकर ही खाना बनाते हैं। हमारी दीदी भी बिना नहाए कभी भी खाना नहीं बनाती हैं और हम भी नहा कर ही बनाते हैं। और ऐसा नहीं है कि हमारे बच्चे भी छोटे छोटे हैं और ये भी नहीं कि हम घर का कोई काम छोड़ दें। पहले तो हम पूरे घर की करते हैं साफ़ सफाई, मतलब झाड़ू लगाते हैं, उसके बाद में पुताई वगैरह करके और कपड़े धोते हैं जो भी पड़े होते हैं, उसके बाद में नहा धोकर कपड़े वगैरह डाल के तब जाके हम अपने चाय वगैरह बनाते हैं, बाबू को तैयार करती हैं, उसके लिए लंच बनाते हैं, खाना पीना बनाते हैं। तो दोस्तों ऐसे हम जब अगर ठान लें कि हमें ये काम अपने इसी टाइम पर करना है तो वो हम डेली कर सकते हैं। और जब तक हम बहाने करेंगे तब तक जो है काम हमारे कभी नहीं होंगे। और पहले हम भी ऐसा करते थे, ऐसा नहीं है कि हम ना करते हों। पहले हम भी मतलब थोड़ा जब लेट उठते थे तो हमारे काम छूट जाते थे। और अब हमने ठान लिया है कि अब हमें इतने बजे उठना है और सारे काम निपटाना है, तो जो है अब वो काम हमारे पूरे हो जाते हैं। और अब हमारी आदत सी पड़ गई है, तो ये आदत जो है सभी को डाल लेनी चाहिए। हमारी जो भी हाउस वाइफ हैं, गांव की हो या शहर की, और अगर हम ठान लेना कि हमें ये काम इतने टाइम पर पूरा करना है तो आप कर सकते हैं। तो हमारी भी अब आदत पड़ चुकी है, 4 बजे उठ जाते हैं और सारा काम घर का निपटा के कपड़े वगैरह भी हम धोते, नहाने के टाइम ही धोते हैं और सारा काम निपटा के कपड़े धो के उसके बाद में नहा धोकर ही हमारा खाना पीना बनता है। और मतलब बाबू को भी तैयार करते हैं। और ऐसा नहीं कि बाबू के लिए हम पहले से सारी तैयारी करते हैं फिर नहाए धोए, ऐसा भी नहीं है। तो हम नहा धोकर ही सारा काम बाद में ये करते हैं, बाबू को फिर तैयार करते हैं, फिर खाना पीना बनाते हैं। और 8 बजे साढ़े आठ बजे तक हमारे सारे काम ख़त्म हो जाते हैं और सच में पूरा दिन फ्री रहते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता रहता है, इतनी जल्दी हमारे काम हो जाते हैं और हमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता रहता है पूरा दिन। और जो है ये आदत शायद सभी को अपना <laughs> लेनी चाहिए, जैसे हमने जो है अपना ली है। पहले जो है बिल्कुल भी ये आदत हमारी भी नहीं थी, करते थे कभी-कभी जो है जल्दी उठ जाते थे, कभी ऐसे ही हमारा चलता रहता था। पर अब हमने ये आदत अपनी अपना ली है, डाल ली है और सच में बहुत ज़्यादा कुछ अलग सा फील होता है। और हम सोच रहे हैं कि अब ये आदत हमारी कभी ना चेंज हो और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है रहता है। ये वाला routine अपनाकर हमने जो है जल्दी वाला routine अपनाया है ना जब से, तब से सच में बहुत बदलाव हुआ है। हम हमारे अपने आप पर भी और घर के कामों में भी बहुत फटाफट काम हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता रहता है। तो यहाँ पे जो है हमारे घर की साफ़ सफाई हो गई थी, झाड़ू लग गई थी और आंगन की झाड़ू हमने आज नहीं दिखाई है क्योंकि वहाँ पे उजाला तो लग रहा था पर इतना नहीं लग रहा था, थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा सा था, तो इसीलिए वहाँ की झाड़ू हमने नहीं दिखाई थी। और उसके बाद में कर दे रहे हैं पुताई और फिर चलते हैं नहाने के लिए। पहले तो हम अपने कपड़े धोएंगे, उसके बाद में नहा धोकर खाना पीना बनाएंगे। तो 6 बजे तक हम नहा लेते हैं और कपड़े भी हमारे धुल जाते हैं।
और बाबू का स्कूल जो है साढ़े सात बजे का है, मतलब साढ़े सात बजे उनकी गाड़ी आ जाती है। तब तक हम खाना पीना तैयार कर देते हैं और बाबू को भी तैयार कर देते हैं। तो इसमें हमारे पतिदेव कभी भी हमारा हाथ नहीं बटाते हैं कि अगर मतलब हमें देर हो जाए किसी काम की तो वो बाबू को तैयार कर दें, तो ऐसा कभी नहीं करेंगे। और अगर करेंगे भी तो पूरा तैयार नहीं करेंगे, कपड़े भी आधे ही <laughs> पहनाएंगे, बोलेंगे जाओ मम्मी से पहन लो जाके। तो वो ऐसा भी नहीं करते हैं, सारा काम हम ही को करना पड़ता है और साथ साथ में आर्थर को भी देखना पड़ता है। तो यहाँ पे अब पूरा छः बज चुके हैं और उसके बाद में हमने यहाँ पर जो है काटने लगे हैं प्याज। आटा हमने तैयार करके रख लिया, यानी कि छान के रख लिया था। और इसी ये है गेहूं का आटा और चाय बनने के लिए रख दी है। और उसके बाद गेहूं के आटे में हमने मिलाया है आधा बेसन है और आधा गेहूं का आटा है। और इसी में हमने नमक, मिर्च, हींग, जीरा वगैरह सारी चीज़ें डाली हुई हैं। और उसके बाद में जो है कुल सारा प्याज भी काटा था तो उसको भी मिला लिया और उसके बाद बना रहे हैं पकौड़े। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए पकौड़े खाने के लिए, तो हमें तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आज मन था कि पकौड़े खाएं, तो यहाँ पे हमने चाय बना ली थी और आज चाय थोड़ा ज़्यादा बनाई है क्योंकि पकौड़े के साथ में चाय थोड़ी ज़्यादा सी होनी चाहिए। तो चाय बन चुकी है और इधर बाबू को तैयार कर दिया है और उसके बाद में बनाने लगे थे पकौड़े। तो यहाँ पे चाय बन के तैयार हो गई है और फिर सेके थे पकौड़े गर्मा गर्म से। तो यही चाय पकौड़े का ही नाश्ता करके सभी लोग अपने अपने काम पे चले गए थे। तो सार्थक भी हमारे पकौड़े लेकर ही गए थे स्कूल और ये भी चाय पकौड़े खाकर दुकान पर चले गए थे और हम भी अपना चाय नाश्ता करके जो है अपने काम पे लग गए थे। तो यहाँ पे हमारे पकौड़े बन चुके थे और उसके बाद में खा पी कर यहाँ पे धोने लगे हैं बर्तन। और आज हमने बिल्कुल भी अपने ब्लॉग में एक परसेंट भी हमने स्पीड नहीं की है। जिस तरीके से हम अपने नॉर्मल तरीके से काम करते हैं ना, उसी तरीके से आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं। तो आज का ब्लॉग मतलब ज़्यादा लंबा नहीं था तो इसीलिए हमने स्पीड नहीं की। अगर हम स्पीड कर देते तो ब्लॉग बहुत ही छोटा सा हो जाता, तो इसीलिए जो है हमने फिर स्पीड नहीं की। और बिल्कुल जैसे हम डेली काम करते हैं ना अपना नॉर्मल तरीके से, तो उसी तरीके से आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का ब्लॉग आप सभी को ज़रूर पसंद आएगा और कैसा लगा ये भी बताना ज़रूर कमेंट करके। तो हम जो है इतनी ही स्पीड में काम करते हैं जैसे आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं। तो ये हमारी नॉर्मल स्पीड है, तो इस इतनी ही स्पीड में हमारा काम होता है।
और यहाँ पे कढ़ाई काफ़ी जल गई थी और इसको मांजने में थोड़ा जो है ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा सा ही लगेगा। तो यहाँ पे जो है बालू हमने ले ली है, बालू और साबुन लगा के अच्छे से रगड़ देते हैं और कढ़ाई हमारी साफ़ हो जाती है। वैसे चूल्हे पर कढ़ाई जो चढ़ाते हैं ना, काली हो जाती है, उसके बाद में मांझो वो कढ़ाई बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है। पर गैस वाली जो कढ़ाई होती है ना, तो वो जल्दी से साफ़ नहीं होती है, चाहे कितना भी रगड़ो। पर चूल्हे की कढ़ाई एकदम से चांदी जैसे चमकने लगती है जब भी चूल्हे पर चढ़ाओ। तो गैस पे बर्तन जो है, ये कढ़ाई है, भगोने वगैरह, ये चीज़ें ख़राब से हो जाते हैं, इतने साफ़ नहीं हो पाते हैं जितना कि चूल्हे पे ये लोहे के बर्तन साफ़ हो जाते हैं। तो हम कोशिश करते रहते हैं कि अच्छे से साफ़ रहे, पर अंदर अंदर तो साफ़ हो जाएगी, पर बाहर की तरफ उतनी साफ़ नहीं हो पाती है जैसे कि चूल्हे पर हो जाती है। तो यहाँ पे हमने बालू से काफ़ी देर तक रगड़ा था, तब जाके हमारी कढ़ाई अच्छे से साफ़ हो पाई थी। तो यहाँ पे हमारे सारे बर्तन मंज चुके हैं और उसके बाद में पानी नहीं था तो समर चला ली है, तो सारे बर्तन भी भर लिए हैं हमने। और उसके बाद में बोल तो दिया था कि समर बंद कर दो, पर कोई सुन नहीं रहा था। तो यहाँ पे जब तक चल रहा है तब तक हमने सोचा चलो इसी धार में ही बर्तन धो लेते हैं। तो यहाँ पे सारे बर्तन हमारे फटाफट से धुल गए थे। और उसके बाद में अभी कपड़े भी डालना है जो हमने सुबह धुले हुए थे। तो अभी नौ बजे का टाइम हो रहा है, अभी पूरा नौ नहीं बजे है, नौ बजे के पहले का ही टाइम है। तो नौ बजे तक सारे काम हमारे ख़त्म हो गए थे। तो अभी कपड़े भी डालना है तो पहले बर्तन धुल के रख देते हैं, उसके बाद भी जाएंगे छत पर कपड़े डालने के लिए। तो कपड़े फैला के आते हैं छत पर, क्योंकि नीचे जगह नहीं थी, नीचे बहुत सारे कपड़े पड़े हुए थे सभी के। और हमारी मुमताज़ बहन ने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया है। तो उनका कमेंट ये था कि आपने बहुत ही सुंदर लिपाई पुता मतलब पुताई की हुई है और सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आपने काफ़ी दिन बाद कमेंट किया है बहन, और बहुत अच्छा लगा हमें आपका कमेंट पढ़कर और बहुत ज़्यादा खुशी हुई। तो आपका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। आप अपना ऐसे ही प्यार आगे भी बनाए रखना। ये तो आप सभी दोस्त हमारे जो है हमेशा खुश रहें और अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, यही हमारी ईश्वर से प्रार्थना है। क्योंकि आप सच बहुत ही प्यारे हो हमारे लिए, हमारी फैमिली हो और इतना प्यार देते हो हमें, इतने प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है आप लोग कमेंट करते हैं जब, तो सच में बहुत अच्छा लगता है। तो आप ऐसे ही अपना प्यार दुलार बनाए रखना हम पे।
और हमारी संगीता बहन है, वो भी बहुत ही प्यारा सा कमेंट करती हैं, उनका भी बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और वो बहन भी ब्लॉग बनाती हैं, उनकी आईडी नेम है संगीता रियल ब्लॉग के नाम से। तो दोस्तों आप उनका भी सपोर्ट करिए, संगीता रियल ब्लॉग्स के नाम से उनकी आईडी है, चैनल नेम है, तो उनका भी आप लोग सपोर्ट करिएगा। और बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं वो बहन और हमारा जो है डेली वीडियो देखती हैं, बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और आप सभी को एक बात और हम बता दें कि हम वैसे हमारा पूरा सपोर्ट आप सभी के लिए है, हम मतलब दिल से सपोर्ट सभी को करते हैं। और जितना हमारे पास एमबी बचती है, जितने दोस्तों को हम सपोर्ट कर पाते हैं उतना करते हैं। और जब हमारे पास एमबी ख़त्म हो जाती है तो जो दोस्त हमारे छूट जाते हैं ना, तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं और हम उनका दूसरे दिन ज़रूर ब्लॉग देखते हैं। और हमारे तरफ से आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत मतलब हमारी तरफ से पूरा सपोर्ट है, जो दोस्त हमारे वीडियो देखते हैं और वो भी वीडियो बनाते हैं, तो हमारा पूरा सपोर्ट आप सभी के लिए है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जब हम एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे। और यहाँ पे हमारे सारे काम हो गए थे और अभी शाम का टाइम हो रहा है, मतलब अभी 3 बजे का ही टाइम है, ज़्यादा टाइम नहीं है। तो यहाँ पे कपड़े सूख चुके थे तो सारे कपड़े फोल्ड करके रख देते हैं और उसके बाद में लगाएंगे शाम वाली झाड़ू। और अभी कमरा जो है हमारा पूरा ऐसा तहस नहस पड़ा हुआ है, तो अभी हमें अपने कमरे की डीप क्लीनिंग करनी होगी किसी दिन। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, दोपहर में हिम्मत नहीं होती है क्लीनिंग करने की, तो इसीलिए अभी जो है हम नहीं कर रहे हैं। और अब जो है समय आ गया है क्लीनिंग भी करने का, तो हम जो है सबसे पहले अपने कमरे की क्लीनिंग करेंगे, उसके बाद में बाहर करेंगे। तो यहाँ पे हमारी शाम वाली लग रही है झाड़ू और इधर दीदी जो है अपनी चुटिया करने के लिए जा रही हैं। तो दीदी तो पहले जो है यहाँ पे अपने बाल को सुलझा रही हैं और यही हमारी दीदी हैं, यानी कि हमारी जेठानी जी। और यहाँ पे हम लगा रहे थे झाड़ू और आर्थर हमारे खेलने में लगे हुए हैं। तो दोस्तों आप सभी को हमारा वीडियो कैसा, तो दोस्तों आज का ब्लॉग हमारा बस यहीं तक रहेगा। आज का ब्लॉग कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को मेरा नमस्ते, बाय बाय।